वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। जैसा कि आप लोगों ने कमेंट किया था कि आपको करंट अफेयर की क्लासेस चाहिए, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग करंट अफेयर की जो है यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे हैं। और ये जो है टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस हैं करंट अफेयर के, जिसमें हम पच्चीस क्वेश्चन जो है पिछली क्लास में देख चुके हैं। अब ये पच्चीस क्वेश्चन हम आज देखेंगे और फिर आगे भी जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होंगे उनको भी हम यहाँ पे एनालाइज करेंगे। यहाँ से पेपर में आने के चांस काफ़ी हाई हैं, ठीक है, तो यहाँ से एग्जाम में आपको हो सकता है सीधे सीधे क्वेश्चन मिल जाए। दूसरी बात यह कि ये जो हमारी सीरीज रहेगी ये बाईलिंगुअल रहेगी, यानी हिंदी इंग्लिश दोनों में ही रहेगी, तो हिंदी मीडियम और अंग्रेजी मीडियम दोनों के लिए समान रूप से उपयोगी है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए। Where was the one twenty five feet tall statue of B R Ambedkar unveiled recently? यानी हिंदी में कि हाल ही में बी आर अंबेडकर की एक सौ पच्चीस ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? ऑप्शन देखिए, हैदराबाद, भोपाल, चेन्नई और मुंबई। ये आपको बताना है। चलिए सीधे इसका आंसर करते हैं। इसका आंसर है साथियों हैदराबाद। हैदराबाद जो है आज के समय में तेलंगाना में स्थित है और तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री हैं साथियों, जिनका नाम है के चंद्रशेखर राव, उन्होंने बी आर अंबेडकर की जयंती के अवसर पे हैदराबाद में एक सौ पच्चीस फीट ऊंची बी आर अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण किया। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सत्ताईस देखिए, in June twenty twenty three the president of which country has announced to investment over dollar sixteen hundred million to help coastal communities across the country deal with the climate change. यानी हिंदी में अगर हम देखें इसको तो हिंदी में है, किस देश के राष्ट्रपति ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए पूरे देश में तटीय समुदायों की मदद करने के लिए छह सौ मिलियन डॉलर से अधिक के निवेश की घोषणा की है? <clears throat> ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ पे ऑप्शन है भारत, अमेरिका, पाकिस्तान और जापान। और जो इस सवाल का सही जवाब है साथियों वो है अमेरिका, ऑप्शन बी। तो अमेरिका इसका बिल्कुल सही जवाब है, याद रखेंगे। अमेरिका ने क्लाइमेट चेंज को, जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए फ़िलहाल ये इतना बड़ा अमाउंट देने की घोषणा की है कोस्टल एरियाज में, ठीक है। हाँ, और मैं आपको बता दूं कि आ, ये जो है लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट है इन क्लाइमेट चेंज यूएस की हिस्ट्री में। तो अमेरिका के इतिहास में इतना बड़ा क्लाइमेट चेंज को लेकर के इन्वेस्टमेंट कभी भी नहीं किया गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए। यूनेस्को के अनुसार संयुक्त राज्य अमेरिका यूनेस्को में फिर से कब शामिल होगा? इंग्लिश में देख लीजिए, when will the United State rejoin UNESCO according to the UNESCO? Option है जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर और जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव। तो ये जो है आपको आंसर करना है ट्वेंटी एट का।
देखिए इसका जो सही आंसर होगा साथियों वो होगा 28 का ऑप्शन ए, जुलाई 2023। तो जुलाई 2023 में शामिल होगा, <clears throat> मतलब हो चुका है अभी तो जुलाई निकल चुका। ये यूनेस्को ने खुद कहा है कि हम अमेरिका को शामिल कर लेंगे। अच्छा, सवाल ये उठता है कि यूनेस्को से बाहर क्यों हो गया था अमेरिका? तो एक्चुअल में 2011 में जब फ़िलिस्तीन को इंक्लूड कर लिया था यूनेस्को में, तो इसको देखते हुए अमेरिका यहाँ से बाहर हो गया था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। 29 जून 2023 में उड़ान योजना के तहत किस एयरलाइन को पूर्वोत्तर भारत में यात्री सेवाओं के लिए उड़ान संचालन की स्वीकृति प्रदान की गई? इंग्लिश में देखिए, which airline has received approval to operate passenger service in North East India under the Udan scheme in June 2023? Option है जेटविंग एयरवेज, एयर इंडिया, इंडिगो या फिर ऑप्शन डी एयर इंडिया। तो क्वेश्चन नंबर 29 का जो करेक्ट आंसर है ये है ऑप्शन ए, याद रखना, जेटविंग एयरवेज, ठीक है। तो जेटविंग एयरवेज को जो है ये अप्रूवल मिल चुका है सिविल एविएशन मिनिस्ट्री से, और ये जो है ये फर्स्ट एयरलाइंस होगी नॉर्थ ईस्ट इंडिया के लिए जो फ्लाइंग ऑपरेट करेगी। इसके अलावा अगर हम देखें तो ये कब से शुरू होगा, तो ये जो ये जो फ्लाइट है ये अक्टूबर से शुरू हो जाएंगी, यानी अक्टूबर से शुरू हो चुकी हैं। अभी तो जनवरी चल रहा है तो अक्टूबर में ये स्टार्ट हो चुकी है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 30, देखिए जून 2023 में रिजर्व बैंक ने कुछ निर्देशों का अनुपालन न करने के कारण तीन बड़े बैंकों पर जुर्माना लगाया है। इनमें से कौन सा एक बैंक इनमें शामिल नहीं है? देखो, in June 2023 the Reserve Bank of India has fined three big bank for non compliance the same instruction, मतलब sorry compliance of some instruction, which one of the following bank are not involve in this. Option है Axis Bank, Bank of Baroda, Bank of Maharashtra, Jammu and Kashmir Bank. इसका जो आंसर है थर्टी, क्वेश्चन नंबर थर्टी का, ये है बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक, ऑप्शन बी इज करेक्ट. अगर हम देखें तो आरबीआई ने जिन बैंकों पर जुर्माना लगाया है, है ना, जिन थ्री बैंक्स पे आरबीआई ने जुर्माना लगाया है वो कौन सी है वो आपको बता देता हूँ। वो है Axis Bank, Bank of Maharashtra and <clears throat> Jammu Kashmir Bank. इन तीनों पर जो है कुछ इंस्ट्रक्शंस फॉलो ना करने के लिए आरबीआई ने जुर्माना लगाया। इसमें बैंक ऑफ बड़ौदा शामिल नहीं है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 31। देखिए, which of the following state government has renamed its Department of Information Technology as Department of Digital Technology and Governance in June 2023? Options are Madhya Pradesh, Himachal Pradesh, Uttar Pradesh and Arunachal Pradesh. Hindi में देख लीजिए, हिंदी में है किस राज्य सरकार ने जून 2023 में अपने सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का नाम बदलकर डिजिटल प्रौद्योगिकी और शासन विभाग कर दिया है? ऑप्शन मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और अरुणाचल।
थर्टी वन, तो थर्टी वन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। याद रखना हिमाचल प्रदेश ने जो है अपने जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो डिपार्टमेंट है उसका नाम बदल के कर लिया है डिजिटल प्रौद्योगिकी और शासन विभाग, यानी इसका जो नाम हो गया है चेंज होके वो हो गया है डिजिटल टेक्नोलॉजी एंड गवर्नेंस। तो याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। देखो भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, where will the world biggest bike racing event Moto GP 2023 be held from 22 to 24 September 2024? यानी हिंदी में 22 से 24 सितंबर 2024 तक विश्व की सबसे बड़ी बाइक रेसिंग प्रतियोगिता मोटो जीपी 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? Options are Mumbai, Greater Noida, Ahmedabad और कोलकाता। तो इसका तो आंसर बहुत ही इजी है। हम लोग को पता है कि पूरे इंडिया में एक ही जगह पे जो है बाइक रेस हो या फिर फार्मूला वन रेसिंग हो, उसके लिए एक ही सर्किट है पूरे इंडिया में और वो है Buddh international circuit Greater Noida, याद रखना। तो थर्टी टू का ऑप्शन बी इज करेक्ट, याद रखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए। In July 2023 which of the following state government has released gambusia fish into the water bodies of the state to combat mosquito borne disease like malaria and and dengue. देखिए डेंगू की हम बात करेंगे या मलेरिया की बात करेंगे तो मैं आपको बता दूं कि ये जो फिश है गैम्बूजिया, ये फिश क्या करती है, ये फिश मच्छरों के अंडे खा जाती है, है ना। तो जब ये मच्छरों के अंडे खा जाती है, उनके लार्वा को खा जाती है, तो वो फिर पैदा ही नहीं हो पाते। इसीलिए क्या करते हैं कि ये जो फिश है ये मच्छरों को कंट्रोल करने के काम आती है, ये मॉस्किटो कंट्रोल करती है बड़े पैमाने पे, इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है। अब हाल ही में किसने <clears throat> किस स्टेट ने इनको वाटर बॉडीज़ में छोड़ दिया है, तो ऑप्शन देख लीजिए, इसके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, केरला, आंध्र प्रदेश और नागालैंड। फिलहाल जो इसका आंसर है वो है आंध्र प्रदेश, याद रखेंगे। ठीक है, हिंदी में भी एक बार देख लीजिए आप लोग कि किस राज्य सरकार द्वारा मलेरिया और डेंगू जैसी मच्छरों से होने वाली बीमारियों से निपटने के लिए गंबूसिया मछली जल निकायों में छोड़ी गई है, तो इसका सही जवाब होगा आंध्र प्रदेश। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर थर्टी फोर। चलिए देखिए, पहले हिंदी में देख लीजिए। ओडिशा में हुए भयावह ट्रेन हादसे के बाद निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा भारतीय रेलवे के लिए ट्रेन संचालन की सुरक्षा और दक्षता सुनिश्चित करने में करने के लिए छेड़छाड़ रोधी सिग्नलिंग प्रणाली विकसित कर रहा है? देख लीजिए, after the horrific train accident in Odisha, which of the following Indian Institute of Technology is developing a tamper proofing signal system for the Indian Railways to ensure safety and efficiency of train operations? Options are Indian Institute of Technology Bhubaneswar, IIT Delhi, IIT Kanpur और आईआईटी खड़गपुर।
तो 34 का जो सही आंसर है साथियों वो है आईआईटी खड़गपुर, याद रखना, ऑप्शन डी। ठीक है, तो IIT Kharagpur is developing a tamper proof signalling system based on a blockchain technology for the Indian Railways, याद रखेंगे। आगे देखिए question number 35, which of the following country is going to introduce a renewable H one B visa recently? Hindi में हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश, हाल ही में कौन सा देश नवीकरणीय एच वन बी वीजा की शुरुआत करने वाला है? ऑप्शन है भारत, अमेरिका, रूस और फ्रांस। तो देखिए ये जो एच वन बी वीज़ा है ये बेसिकली दिया जाता है अमेरिका के द्वारा, तो ऑप्शन बी बिल्कुल इसका करेक्ट है। ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये। ठीक, तो यूएस ने अनाउंस किया है टू इंट्रोड्यूस अ कंट्री, मतलब introduce in country renewable of the H one B visa. It will help the swift movement of Indian IT professional and promote services export India to USA. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर 36 देखिए। <clears throat> जून 2023 में जापान ने शारीरिक संबंध के लिए सहमति की आयु को बढ़ाकर 16 वर्ष कर दिया है। इससे पहले यह आयु कितने वर्ष की निर्धारित थी? क्वेश्चन नंबर 36 इंग्लिश में भी देख लीजिए। In June 2023 Japan has raised the age of the consent for sexual intercourse to 16 years. Earlier this age was fixed at how many years? Options are 12 years, 13 year, 14 year या 15 ईयर। 36, तो 36 का जो करेक्ट आंसर है वो है 13 ईयर, याद रखना। यानी जापान में जो पहले कंसेंट फॉर सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए जो एज थी वो थी 13 ईयर, अब इसको जो है बढ़ा करके कर दिया है 16 ईयर। यानी पहले 13 साल की कोई लड़की अपनी इच्छा से सेक्स कर सकती थी, बट अब इस एज को बढ़ा करके कर दिया है 16 साल। इंडिया में ये एज अभी भी 18 साल है। आगे देखेंगे 37, the Haryana government has announced a monthly pension for how much rupee to the Padma awardees of the state. Options are five thousand rupees, ten thousand rupees, twenty thousand rupees और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। हिंदी में भी देख लीजिए। हरियाणा सरकार ने राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को कितने रुपए मासिक पेंशन देने की घोषणा की है? पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये या पच्चीस हज़ार रुपये। तो इसका जो आंसर है साथियों वो है टेन थाउजेंड रुपीज़, यानी दस हज़ार रुपये मंथली जो है हरियाणा सरकार देगी जो पद्म अवार्डी है हमारे। आपको ये भी पता होना चाहिए कि हरियाणा के जो सीएम है वो है मनोहर लाल खट्टर। <clears throat> उन्होंने बोला है कि हम जो है हम अनाउंस करते हैं monthly pension of ten thousand for the Padma awardees of the state. इसके अलावा उन्हें फ्री ट्रैवल मिलेगा स्टेट गवर्नमेंट की वॉल्वो बसेज में, तो बस में भी फ्री ट्रैवल कर पाएंगे जो पद्म अवार्डी विजेता है वो। मुझे लगता है बस में जाना चाहेंगे वो, क्योंकि इतने अवार्डी विजेता हैं तो फिर कार तो कम से कम होगी, हमारी तरह गरीब थोड़ी होंगे। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 38, एक जुलाई 2023 से सुपरमार्केट में सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बन गया है? ऑप्शन भारत, न्यूजीलैंड, ब्राजील और फ्रांस। इंग्लिश में देख लीजिए। Which country has become the first country of the world to ban single use plastic produced bag in supermarket from July first 2023? Options are India, New Zealand, Brazil और फ्रांस। तो 38 का जो आंसर है वो है ऑप्शन बी न्यूजीलैंड। हालांकि भारत में भी हम देखते हैं कि बहुत बार जो है सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर बैन लगाने की बात आती है। मैं जिस शहर में रहता हूँ ये पश्चिमी यूपी का एक छोटा शहर है कासगंज। तो कासगंज में भी हमने देखा है बहुत बार जो है जो हमारी नगर पालिका है वो क्या करती है, अभियान चलाती है सिंगल यूज़ प्लास्टिक को रोकने के लिए। और अभियान किस पर चलाती है, जो सड़क के किनारे जो ठेले वाले खड़े होते हैं, है ना, जो जो फास्ट फूड वगैरह बेच रहे हैं उनके ऊपर छापा मारती है, सब्जी वालों पे छापा मारती है, है ना। बाकी जो है दो चार दिन छापा मारती है फिर वो जो है नॉर्मल हो जाता है। और बाकी जो बड़े बड़े पैकेट प्लास्टिक में आ रहे हैं उन पर कोई छापा नहीं मारा जाता। तो ऐसे ही चल रहा है, तो इंडिया है भाई, ठीक है। इसमें एक पॉइंट और याद रखना, जैसे इंडिया में अगर हम देखेंगे तो Sikkim was the first state in India to ban the use of single use plastic in 1998, यानी सिक्किम ने 1998 में ही सिक्किम मतलब सिक्किम जो है 1998 में ही सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन करने वाला पहला स्टेट बन गया था इंडिया में। तो ये भी आपको याद रखना चाहिए, हो सकता है एग्जाम में पूछ लें। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 पे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में कितने पदक जीतकर पंजाब यूनिवर्सिटी शीर्ष पर रही? Option are 69, 60, 80 and 91। English में भी देख लीजिए। Punjab University top the Khelo India University Games 2023 by the winning how. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए 69, जिसमें 26 इन्होंने जीते हैं गोल्ड, 17 जीते हैं सिल्वर और 26 जीते हैं ब्रॉन्ज। ठीक है, याद रखना। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 40, चीन ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा पर भेजने की घोषणा की है? इंग्लिश में भी देख लीजिए। Till which year of the uh, uh, till which year the China announced to send a manned mission to the moon? Options are 2025, 2028, 2030 या 2032। ये आपको बताना है। तो 40 का जो करेक्ट आंसर है वो देख लीजिए। देखिए 40 का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ठीक, 2020 30 तक, मतलब सॉरी 2030 तक ये जो है अपना मैंड मिशन मून पे भेजेंगे। आगे देखिए question number 41, Which country's Nour El uh, Sherbini has recently won the PSA Women's World Squash Championship 2023 title? ठीक, हिंदी में भी देख लीजिए। हाल ही में किस देश की नूर एल शेरबिनी ने पीएसए महिला विश्व स्क्वैश चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? ये किस देश की है ये आपको बताना है। तो अभी नाम इनका ऐसा है तो कहाँ की होंगी ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। नूर एल शेरबेनी, तो नूर एल शेरबेनी अभी तो ऑप्शन इसमें ऐसे हैं, इजिप्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना, क्योंकि क-, क्योंकि कनाडा, फ्रांस और इसराइल में तो ऐसे नाम मिलते नहीं है। आगे देखिए question number 42, Who has been nominated by the Maharashtra government as the Smile Ambassador for the oral hygiene campaign? Options are Akshay Kumar, Rohit Sharma, Sachin Tendulkar और विराट कोहली। हिंदी में देख लीजिए। महाराष्ट्र सरकार ने मौखिक स्वच्छता अभियान के लिए स्माइल एम्बेसडर के रूप में किसको नामित किया है? अक्षय कुमार, रोहित शर्मा, सचिन तेंदुलकर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सचिन तेंदुलकर, याद रखना। 42 का सी। आगे देखिए 43, 31 मई 2023 को केंद्रीय मंत्रिमंडल को सहकारिता के क्षेत्र में अनाज भंडारण क्षमता बढ़ाने के लिए कितने लाख करोड़ की योजना को मंजूरी दी है? ऑप्शन है 2 लाख करोड़ रुपए, 1,80,000 करोड़ रुपए, 1.5 लाख करोड़ रुपए या 1 लाख करोड़ रुपए। 43 देख लीजिए इंग्लिश में। On May 31 2023 the Union Cabinet has approved a scheme of how many lakh crore to increase the grain storage capacity in the cooperative sector. तो इसका जो करेक्ट आंसर है साथियों वो है option D, 1 lakh crore rupees जो है खर्च करेगी central government to increase the grain storage capacity, uh, uh, to increase the grain storage capacity in the cooperative sector. FCI वगैरह की बात हो रही है यहाँ पे। आगे देखो, आगे है क्वेश्चन नंबर 44। हाल ही में जारी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? इंग्लिश में भी देख लीजिए। According to the recently released State Bank of India report, India's GDP growth rate is estimated to be what percentage in financial year 2023? Options are 7%, 7.8%, 6.5% या 6%। तो 44 को अगर हम एनालाइज करेंगे तो इसका जो रिजल्ट निकल के आएगा वो है ऑप्शन ए, 7% के आसपास हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी। जीडीपी की मैं बात करूं तो जीडीपी होती है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसका जो, अ, फुल फॉर्म है वो होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है। और जीडीपी का मतलब होता है कि आपने टोटल प्रोडक्शन कितना किया है पूरी कंट्री में, ठीक। जीडीपी का मतलब है आपने टोटल प्रोडक्शन कितना किया है कंट्री में, इसी को कहा जाता है जीडीपी, है ना। जीडीपी में होने वाला जो इंक्रीज है, जो परसेंटेज में इंक्रीज होता है, इसी को हम बोलते हैं इंडिया की ग्रोथ रेट। अगर जीडीपी पॉजिटिव है मतलब भारत तरक्की कर रहा है, और जीडीपी नेगेटिव है भारत तरक्की नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये होता है।
क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, Uttar Pradesh government will provide financial assistance to how many thousand rupees to promote youth tourism activities in government schools. Options are five thousand rupees, twenty five thousand rupees, fifteen thousand rupees, ten thousand rupees. Hindi में देख लीजिए, उत्तर प्रदेश सरकार सरकारी स्कूलों में युवा पर्यटन गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए कितने हज़ार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान करेगी? पाँच हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये या फिर दस हज़ार रुपये। फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव का जो करेक्ट आंसर है वो है भैया दस हज़ार रुपये। स्कूलों में दस हज़ार रुपये की सहायता प्रदान करेगी उत्तर प्रदेश सरकार युवा पर्यटन गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए, बच्चों को घुमाने के लिए बेसिकली। आगे देखिए फोर्टी सिक्स देखिए, किस राज्य के थाने जिले के भिवंडी तालुका में भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव विकसित किया जा रहा है? ऑप्शन है हरियाणा, एमपी, महाराष्ट्र या पंजाब। इंग्लिश में भी देख लीजिए, India's first carbon neutral village is being developed in Bhiwandi taluka of Thane district of which state. Basically आपको पता है थाने डिस्ट्रिक्ट की तरह तो आप कर ही लोगे इसमें क्या है। थाने सबको पता है महाराष्ट्र में पड़ता है। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल विलेज, ठीक है। अच्छा, कार्बन न्यूट्रल विलेज का मतलब क्या है ये आप समझ लो। देखिए, कार्बन न्यूट्रल का मतलब है कि यहाँ से जो भी कार्बन एमिशन होगा, जो भी कार्बन यहाँ से निकलेगी, उस सारी की सारी कार्बन को ये खुद से एब्जॉर्ब कर लेगा, यानी हमारे एनवायरनमेंट में इस गांव के द्वारा कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ी जाएगी, है ना। अब ऐसा मत सोच लेना कि यहाँ पे अभी कार्बन डाइऑक्साइड, हाँ, अब ऐसा मत सोच लेना कि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ी जाएगी तो या मतलब ये लोग क्या कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ नहीं करेंगे बिल्कुल भी, क्या यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी नहीं? देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी, लेकिन ये लोग क्या करेंगे, जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन करेंगे उतने पेड़ पौधे लगा देंगे, है ना। उससे होगा क्या कि जो भी कार्बन डाइऑक्साइड ये लोग छोड़ेंगे वो पेड़ पौधे के द्वारा सोख ली जाएगी। तो जितना ये लोग एमिशन करेंगे उतना एब्जॉर्ब भी कर लेंगे। इससे होगा क्या कि एनवायरनमेंट में ये जीरो कार्बन के रूप में आ जाएंगे, है ना। तो इसी को बोलते हैं हम लोग कार्बन न्यूट्रल, क्योंकि कार्बन एमिशन तो होगा, आप अगर कुछ भी डेवलपमेंट का काम करोगे तो कार्बन एमिशन होगा, लेकिन उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं बाय प्लांटिंग ट्रीज, है ना। तो बाय प्लांटिंग ट्रीज जो, जो कार्बन होगी वो एब्जॉर्ब कर ली जाएगी बाय प्लांट्स, और इसका रिजल्ट होगा कार्बन न्यूट्रल। ओके, तो ये इस तरीके से इसको हम कह सकते हैं। तो याद रखना इसका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। आगे देखिए, Under whose chairmanship has the central government constitute a three members panel to investigate the Manipur violence recently? अभी ये बहुत चर्चा में रहा, देखिए मणिपुर वायलेंस बहुत चर्चा में रहा है। तो यहाँ पर, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया है कि मणिपुर वायलेंस की जांच करने के लिए, उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए कमेटी बनाई है। तो उसकी कमेटी के चेयरमैन कौन है ये आपको बताना है। 47 ऑप्शन है आलोक प्रभाकर, पंकज सिंह, अजय लांबा या हिमांशु शेखर।
तो जो मणिपुर वायलेंस हुआ है उसको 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 इन्वेस्टिगेट करने के लिए जो कमेटी बनाई गई है उसके हेड है अजय लांबा। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आ सकता है सीधे सीधे, क्योंकि मणिपुर वायलेंस बहुत चर्चा में रहा है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए 48, recently State Bank of India has launched project Kuber in which city. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एक प्रोजेक्ट कुबेर लॉन्च किया है, आपको बताना है कहाँ किया है। Options are Lucknow, Mumbai, Bangalore and Kolkata. 48, तो 48 का जो करेक्ट आंसर है ये है बैंगलोर, याद रखना। बैंगलोर में state bank of, state bank of India ने प्रोजेक्ट कुबेर को लॉन्च किया है। आप लोग कमेंट करके बताओ ये आखिरकार प्रोजेक्ट कुबेर है क्या। और सेकंड लास्ट क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं अपनी सीरीज का। प्रीमियर हैंडबॉल लीग का पहला संस्करण 8 जून से 25 जून 2023 तक कहाँ खेला जाएगा? ठीक, where will the first edition of Premier Handball League be played from 8 June to 25 June 2023? Options are Bangalore, Hyderabad, Jaipur and Bhopal. And correct answer is option C, Jaipur. तो जयपुर में होगा भारत का पहला प्रीमियर हैंडबॉल लीग, इसका पहला जो है एडिशन यहाँ खेला जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं अपनी सीरीज का। लास्ट क्वेश्चन है, NATO's Arctic Challenge military exercise 2023 was held in which country? Hindi में भी देख लीजिए, हिंदी में है नाटो का आर्कटिक चैलेंज सैन्य अभ्यास 2023 किस देश में आयोजित किया गया? ऑप्शंस हैं आपके यूके, कनाडा, फ्रांस और फिनलैंड। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है साथियों फिनलैंड। तो नाटो का जो आर्कटिक चैलेंज मिलिट्री जो एक्सरसाइज है ये हुआ है फिनलैंड में। इसी के साथ ये सीरीज हमारी कंप्लीट हुई। आगे हम और भी मैं पर डे प्रयास करूंगा कि आपको करंट अफेयर की डेली क्लास मिले, जिसके माध्यम से आपका पूरा का पूरा रिवीजन, क्योंकि ये चैनल हमारा बनाया ही इसीलिए गया है जिससे आप <coughs> R O R O, P C S और बी ओ के लिए कंप्लीट रिवीजन कर सकें। तो कंप्लीट एक्सरसाइज आप हो, आप लोग कर पाए, इसीलिए ये हमारा चैनल डेडिकेटेड है। तो पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे डेली क्लास की धमाकेदार डोज आपको मिलने वाली है जो एग्जाम में आपको बहुत हेल्प करेगी। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।